इस दिवाली पर लॉंच हो रही है ताटा की नई नैनो कार जी हाँ, मेरे भाई ताटा मोटर्स भी है। दी जल्द अपने पोर्टफोलियों में अपनी सबसे चोटी गाड़ी नैनो को बिलकुल ही नए अंदाज में लॉंच करने वाली है। ताटा नैनो गाड़ी का नया अवतार आप पहले से कई सारे जबरदस्त, टेक्नोलोजी फीचर से लोडेड होने वाला है। जानकारी यह भी मिल रही है कि टाटा मोटर्स नैनो गाड़ी को इलेक्ट्रिक अवतार में भी लॉंच करने वाली है। खेर इलेक्ट्रिक नैनो के बारे में हम कोई और विडियो बताएंगे आप बात कर लेते हैं अपकमिंग टाटा नैनो के बारे में। स्पेसिफिकेशन की बात करे तो अपकमिंग टाटा कमपनी अब 800cc का पेट्रोल इंजिन देने वाली है। यहां इंजिन 40 BHP की पावर और 69 का पीक टॉप जिनरेट करता है जो की वो स्पीड के मैनूल गेरबॉक्स से लेस होने वाला है। डिजाइन और लुक की बात करे तो अपकमिंग टाटा नैनो में शांदार लुक वाली हेडलाइट्स, छोटे फॉग लेंप और आपकी नजर जहां तिक्की की तिक्की रह जाए ऐसी शांदार दी है जो की टाटा नैनो को चार चांद लगा देती है। इसके साथ ही पीछे की और स्टाइलिश लुक वाले टेल लेंप्स दिये गए हैं। क्योंकि एक SUV गाड़ी को आप फील देते हैं। अपकमिंग 2022 टाटा नैनो गाड़ी के इंटीरियर लोग की बात करें तो इसमें Apple CarPlay और Android Auto के साथ तचस्क्रीन इन्फोटेन्मेंट सिस्टम जैसे फीचर्स मिलने वाले हैं। नई नैनो कार में आइडल स्टार्ट स्टॉप अंशन के साथ पुश स्टार्ट स्टॉप बटन भी मिलेगा। इसमें एक समय डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और एक मल्ती स्पॉक स्टिरिंग विल भी होगा। ओवरल देखा जाए तो अपकमिंग टाटा नैनो डिजाइन और लुप के मामले में बाकी सेगमेंट की छोटी गाडियों की छुट्ती कर देगी। ये तो पक्का है। लॉंचिंग की बात करें तो कमिंग। 2022 टाटा नैनो कार को कमपनी इस दिवारी में पेश कर सकती है। और फाइनली ये गाड़ी 2022 के खत्म होने तक भारतिय सडकों पर दौरती हुई नजर आने वाली है। लॉंच होते ही टाटा नैनो कार का भारतिय बाजार में कड़ा मुकाबला बजाज क्यूट गाड़ी से होगा। अगर हम कीमत की बात करें, तो अपकमिंग टाटा नैनो कार को कमपनी 2,89,000 रुपए की शुरुआती कीमत में लॉंच कर सकती है क्योंकि 5,000,000 रुपए तक जा सकती है। हमें लगता है कि आपको अपकमिंग टाटा के बारे में जानकर काफी अच्छा लगा होगा तो फिर आज से ही प्लैन बना लीजिए। नहीं टाटा नैनो गाड़ी के लिए। साथ ही वीडियो चला गया हो तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेर भी करें। थैंक यू वेरी मच्छ।